सभी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का अपने all India anganwadi news channel की आज सुबह सात बजे की सच्ची खबरों में स्वागत है। भाइयों बहनों, आप सबने तमाम राज्यों में हाल फिलहाल में बढ़ने वाले मानदेय के बारे में तो सुना ही होगा। आज हम आप सबको उत्तर प्रदेश में आंगनबाड़ी बहनों के बारे में बताना चाहेंगे, जो प्रधानमंत्री जी और मुख्यमंत्री जी से मुलाकात उन्होंने की है। शायद इस मुलाकात के बाद से उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जी या अपने देश के प्रधानमंत्री जी आंगनबाड़ी बहनों के मानदेय में वृद्धि कर सकते हैं। इसीलिए आपको अवगत कराना चाहूंगा कि शायद बढ़ सकता है आंगनबाड़ी कार्यकर्ता बहनों का मानदेय, क्योंकि आंगनबाड़ी बहनों ने मुख्यमंत्री जी से और प्रधानमंत्री जी से जाकर के मुलाकात की है, जिसका एक फोटो यहां पर वायरल होकर के आ रहा है। इसको हमारे पास भेजा किसने है वो मैं आपको सबसे पहले बता देता हूं। ज्योतिर्मय शुक्ला हैं और ये प्रयागराज से ही आती हैं और ये जो बहनें हैं हमारी वो भी आपको बताना चाहेंगे, एक उनका आर्टिकल भी एक ये वायरल है जो कि फॉरवर्ड करके हमारे पास भेजा गया है कि चौबीस मार्च शुक्रवार को वाराणसी में आंगनबाड़ी संघ के पहल पर आंगनबाड़ी के पदाधिकारी आंगनबाड़ी महिलाओं ने माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी और मुख्यमंत्री श्री योगी जी से मिली हैं, अपने मानदेय के बढ़ाए जाने की बात और उनके सामने समस्या रखी है। प्रधानमंत्री जी ने आंगनबाड़ी महिलाओं की बात को ध्यान से सुना है, संघ से भी मिले आंगनबाड़ी के विषय में कुछ अच्छा करने का भरोसा दिया है और समस्याओं को भी सुना है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं, इसमें बताया जा रहा है कि यहां पर जो भी संघ ने कहा है उसको सुना है अच्छे तरीके से, बाकी भरोसा दिया है। तो अब देखना यह होगा कि इस भरोसे पर सरकार कब खरी उतरती है। उत्तर प्रदेश सरकार ने तो आंगनबाड़ी बहनों को दो हज़ार सत्रह में लेटर जारी करके भरोसा दिया था केशव प्रसाद मौर्य जी ने, लेकिन उसके बाद से आंगनबाड़ी बहनों ने उसी भरोसे को अपना आधार मानते हुए एक उम्मीद लगाई कि सरकार सत्ता में आएगी तो आंगनबाड़ी बहनों का कुछ तो मानदेय बढ़ाएगी। लेकिन उत्तर प्रदेश सरकार ने वादे के मुताबिक जो सम्मानजनक मानदेय देने के लिए कहा था, उतना सम्मानजनक तो बहनों का पैसा देखने को नहीं मिला, क्योंकि आज भी जो उत्तर प्रदेश में मिलता है उससे कहीं ज्यादा अन्य राज्यों की आंगनबाड़ी बहनों को वहां की राज्य सरकारें देती हैं। तो ऐसे में उत्तर प्रदेश जो अपने आप में उत्तम प्रदेश कह सकते हैं, तो अब वो प्रदेश की बहनों को यहां पर जो मानदेय मिलता है वो अन्य राज्यों की तुलना में बहुत ही कम है। तो अभी सम्मानजनक मानदेय पर विचार सरकार एक बार फिर करे और आंगनबाड़ी बहनों से किया वादा भी एक बार निभाए, ऐसी तो ऑल इंडिया मांग करता है। बाकी इन बहनों का सरकार के साथ में क्या वार्ता हुआ है उसके बारे में तो ज्यादा जानकारी आर्टिकल के तौर पर साझा नहीं की गई है, लेकिन ये जो कार्यक्रम हुए होंगे वो किसी न किसी पोषण कार्यक्रम के आधार पर कार्यक्रम हुए होंगे, उसी में जाकर के शायद बहनों ने मुलाकात की होंगी। लेकिन मुलाकात की है इतना ही अपने आप में एक बड़ी बात है। बाकी रही बात जैसे समस्याओं पर विचार करना, वो सरकार पर निर्भर करता है, लेकिन आंगनबाड़ी बहनों ने कम से कम अगर अपनी बात को रखा है उनके सामने तो ये भी एक अच्छी बात है, क्योंकि हमारी सबकी मांगे धरने करना, इन सबका मेन उद्देश्य होता क्या है कि हम अपनी बात को नेताओं तक पहुंचा पाएं। तो क्या फायदा धरने करने का, अगर आप अपनी बात को सीधा वहां तक पहुंच करके उस मंच पर उनको सुना सकते हैं तो वो और अच्छी बात है। इस प्रक्रिया में ना तो किसी का मानदेय कटेगा, ना ही किसी को अनावश्यक रूप से वहां पर भीड़ जुटाने के लिए भी बुलाना पड़ेगा, ना ही अन्य कोई कोई किसी की टांग खींचेगा। तो अच्छा कदम है, लेकिन हर जगह बहनें इसका जो है पालन करें, जहां कहीं भी, चाहे वो किसी भी तरह के नेता हो, छोटे नेता हो जैसे विधायक हो गए, या फिर आपके बड़े नेता हो, कोई मंत्री हो गए, मुख्यमंत्री हो गए, अब यहां पर मान लीजिए प्रधानमंत्री भी बैठे हैं, तो यह भी एक बहुत अच्छा मंच रहा कि उत्तर प्रदेश सरकार भी मौजूद है और देश के यशस्वी प्रधानमंत्री जी भी मौजूद हैं। अब प्रधानमंत्री जी भी मानदेय जो बढ़ाए थे दो हज़ार अठारह में बढ़ाए थे, काफी समय बीत चुका है। एक बार फिर से अगर प्रधानमंत्री जी आंगनबाड़ी बहनों के मानदेय पर विचार करते हैं तो फिर ये एक बहुत ही अच्छा कदम होगा, सभी राज्यों की आंगनबाड़ी बहनों का इसका लाभ मिल पाएगा। और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जी भी इस पर विचार करें। अभी आपकी सरकार सत्ता में है, दो बार सत्ता में रह चुकी है, उम्मीद है कि आप भी आंगनबाड़ी बहनों का मानदेय शीघ्र अतिशीघ्र बढ़ाने पर कुछ ना कुछ जो है प्रयास शुरू कर देंगे और बहनों का एक अच्छे समय में वृद्धि भी आप कर देंगे, ताकि बहनों का जो भरोसा सरकार पर है वो कायम रहे। और अभी चुनाव चूंकि आने वाले हैं तो आंगनबाड़ी बहनों को उनका किया गया वादा सरकार को नहीं भूलना चाहिए, ताकि चुनाव में भी आंगनबाड़ी बहनें सरकार के साथ कंधे से कंधा मिलाकर के खड़ी रहें। अब जाहिर सी बात है, मानदेय वृद्धि ना होने से, सम्मानजनक मानदेय ना मिलने से आंगनबाड़ी बहनें उत्तर प्रदेश की काफी सरकार से नाखुश हैं। अब ऐसे में मैं एक बात और कहना चाहूंगा, जो प्रोत्साहन राशि दिया भी गया था उत्तर प्रदेश सरकार की तरफ से, वो भी पैसा हर बहनों को मिलता नहीं है, उसमें भी तमाम जगह धांधलियां होती हैं। बहनें काम तो हर जगह करती हैं, भले उनका लेट हो पाए या पोषण ट्रैकर पर फीडिंग ना हो पाए, काफी बहनें सब कुछ कर लेती हैं, फिर भी वहां पर उनका पी एल आई ऑफिसों से जनरेट नहीं होता। तो अब इन सब चक्करों के चक्कर में आंगनबाड़ी बहनों का काफी नुकसान होता है। तो सरकार से एक उम्मीद यह भी है कि उस पी एल आई को मानदेय में सरकार कन्वर्ट करवाए और बाकी अन्य राज्यों की तुलना में बराबर उनके जैसा कम से कम मानदेय दे, उनसे ज्यादा नहीं तो उनसे कम भी नहीं, जो अन्य राज्यों में मानदेय मिलता है उतना मानदेय यहां की सरकार भी दे। जैसे कि दस हजार प्लस सरकार यहां पर पैसा देना चाहिए, क्योंकि महंगाई बहुत है, काम सभी तरह के बहनों से कराए ही जाते हैं। तो उम्मीद है उत्तर प्रदेश सरकार, प्रधानमंत्री जी इस जो है समस्या पर विचार करेंगे।
चुनाव से पहले आंगनबाड़ी बहनों को सम्मानजनक मानदेय वृद्धि का तोहफा दें। ये सरकार के लिए और सत्ता के लिए बहुत ही जरूरी है। आने वाली राजनीति पर इसका एक गहरा असर जरूर पड़ेगा। अब ऐसे में बाकी सरकार की मर्जी है, अगर सब बहनों का पैसा नहीं बढ़ाया जाता, उनको किया गया उनसे वादा नहीं निभाया जाता, तो जो बहनें जिस तरीके से सरकार से खफा हैं वो नाराजगी बहनों में बनी रहेगी और इसका खामियाजा चुनाव में सरकार को जरूर देखने को मिलेगा। तो ऑल इंडिया भी चाहता है कि किया गया वादा पूरा हो और जो भी बहनों का भरोसा पहले था सरकार पर सत्ता में आने से पहले का, वही भरोसा फिर से कायम हो और सरकार फिर से सत्ता में आए। हम बहनों को चाहिए हमारे जो है हक के लिए सरकार जो है कुछ ना कुछ हमको दे, हमारे मानदेय वृद्धि करे। हमें अपनी आर्थिक तंगी से निपटना है। तो क्योंकि बहुत सरकारें रहीं, काफी सरकारों ने हमने देखा है उत्तर प्रदेश में, सबने कोई ढंग का काम नहीं किया। तो अगर ये सरकार के पास अभी मौका है चुनाव से पहले, वरना फिर ये भी अपना रोना रोते रहेंगे कि हमारे पास अब टाइम चला गया, अब चुनाव आ गए, अब ये हो गया, अब बस्ता जमा हो गया। तो ये चीजें नहीं होनी चाहिए। तो इसीलिए कहना यही है कि सरकार अभी विचार कर ले, वृद्धि कर दे, तो एक ये बहुत अच्छा डिसीजन भाजपा पार्टी के लिए उत्तर प्रदेश में भी साबित होगा। क्योंकि अन्य राज्यों की सरकारें जैसे कांग्रेस की ले लो, कई राज्यों में आंगनबाड़ी बहनों को भारी भरकम तोहफे भी दे रही हैं। अब यहां की सरकार आंगनबाड़ी बहनों को अभी फिलहाल कुछ नहीं दे पा रही है, ना ही रिटायरमेंट पर, ना ही अभी काम करते हुए जीते जी उनको एक ढंग का मानदेय, जिसको सम्मानजनक भी मानदेय बोल सकें। अभी हाल ही में एक बहनों ने कहा था कि मान अगर सरकार को आंगनबाड़ी बहनों को देना है तो मान की जगह बहनों को सम्मानजनक पहले मानदेय दे। सम्मानजनक मानदेय देगी तो बहनें अपने आप समझेंगी कि सरकार वाकई में आंगनबाड़ी बहनों को मान सम्मान दे रही है। लेकिन जब तक सम्मानजनक मानदेय मानदेय नहीं मिलता तब तक बहनों का कोई सम्मान नहीं होता। तो ऐसे में ये इन बातों पर भी सरकार को विचार करना चाहिए। और आप सब भाई बहन इन बातों से सहमत हैं तो कमेंट बॉक्स में बताएं। हम यही चाहते हैं कुल मिलाकर के, देखो देगा वही जो सत्ता में होगा। एक बात गांठ बांध लीजिएगा, हमें पार्टी से मतलब नहीं है। ये समझ लीजिए कि अब बीजेपी को जताने के लिए हो रहा है, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। हम जानते हैं सत्ता में यह सरकार है और आप भी जानते हैं यही सरकार आने वाली पंचवर्षीय में भी सत्ता में रहने वाली है, इसमें कोई दो राय नहीं है। क्योंकि यहां की राजनीति आप सब समझ चुके हैं, जनता को क्या चाहिए, जनता को ज्यादातर फ्री का चाहिए और फ्री का मिल रहा है तो क्यों इधर उधर भागेंगे। और बहुत सारे रीजन है उनको ये चुनने के लिए, और उसके अलावा बहुत सारी चीजें ऐसी हैं। तो आपको यही समझना है कि जो आपको लगता है कि अगली अगले बार भी बना रहेगा या बना रहे या ना रहे, लेकिन जब पता है कि अभी सत्ता में तो वही है, आगे हो या ना हो वो अलग मैटर, अभी तो सत्ता में यही है, तो अभी आप इनसे मांग सकते हो या किसी अन्य नेता से मांग सकते हो जो हारा हुआ बैठा हो या विपक्ष में हो, वो तो आपको देने से अभी रहा, तो अभी तो आपको यही दे सकते हैं। तो आप अपना अभी का समय क्यों बर्बाद करें? हमारी सीधी सी बात, अभी का समय क्यों बर्बाद करें? अभी जो सत्ता में सरकार है हमें उससे मांगना है और सत्ता में यही है तो इन्हीं से मांगना है। कैसे मांगना है वो भी आपको पता है।
लड़ करके झगड़ करके आप कुछ नहीं मांग सकते किसी से, कोई कुछ नहीं देगा। आप हम सबने कितनी लड़ाइयां लड़ी, कितना सब किया, क्या कुछ हासिल कर पाए? कुछ नहीं। कोर्ट भी डिसीजन देता है सम्मान जो है गैर विभागीय कार्य ना कराओ, ऐसा ना करो, वैसा ना करो। क्या जिलों के अधिकारी मानते हैं? नहीं मानते। काम धड़ल्ले से सब फिर भी हो रहे। तो आप सोचो, अगर वही चीजें जो राजी रोसे में हो जाती हैं वो लड़ाई झगड़े में कभी हासिल नहीं मिलती। तो इन बातों का हमेशा ध्यान रखो। सत्ता में सरकार है, उसी से मांग कर लो, उसी से जो मिल सकता है उसको मांग लो, चाहे प्यार से, चाहे जिस तरीके से, यानी अच्छे तरीके से अपनी बातों में वो करके, या सरकार को भरोसा दे करके कि हम आपके साथ हैं, अगर आप हमें जो चुनाव से पहले हमें तोहफा देते हैं तो कुछ ना कुछ आप भी उनके ऊपर भरोसा दिखाएं तो वो आप पर दिखाएं, कुछ ना कुछ ऐसे चलेगा। तो कुछ ना कुछ इन चीजों पर आपको विचार करना है। तो इसीलिए मैं यह कहना चाहूंगा कि सरकार इस बारे में सोचे, बहनों का हारा हुआ भरोसा एक बार फिर से जीते। लेकिन अगर ये चीजें नहीं होती तो फिर बहनें तो भाई इधर उधर भागेंगी और वो फिर क्यों सरकार को सत्ता में चुनेंगी जो आंगनबाड़ी बहनों के लिए हक के लिए नहीं लड़ता। अब इस बात को यहां पर लेकर के सरकार को हमारी सोचना है, प्रधानमंत्री जी को डिसीजन लेने हैं, क्योंकि एक राज्य में राज्य सरकारें अगर कुछ कर भी देंगी तो बाकी राज्यों की बहनें उनकी हालत ज्यों की त्यों बनेगी। तो इसीलिए केंद्र सरकार भी इस मुद्दे पर सोचे और केंद्र सरकार कोई ठोस डिसीजन ले आंगनबाड़ी बहनों के फ्यूचर को लेकर के, उनके मानदेय को लेकर के। अभी हम आपके आपको कुछ और चीजों पर डिस्कस करने वाले हैं। ये एक बहन है, इन्होंने लिखा, काफी देर से आपने इनका मैसेज पढ़ भी लिया होगा, रामा देवी हैं और महोबा से आती हैं। इन्होंने कहा मेरे खाते में फरवरी में दो हजार रुपया, पंद्रह सौ रुपया और पैंतालीस सौ रुपया इतना रुपया आया था। इसके बाद जो मार्च महीना चल रहा है इसमें तेरह मार्च को चार सौ रुपया, सोलह मार्च को जो है यहां पर पांच सौ रुपया इतना आया। इसके बाद कोई पैसा नहीं आया। तो भाई ध्यान से देख लेना, जो मार्च का जो फरवरी का पैसा था जो कि मार्च में आना था, ठीक इस महीने, तो ज्यादातर सबका ही सबका पहुंच गया है, मानदेय पहुंच गया, पैंतालीस सौ वाला भी, पंद्रह सौ वाला भी सब पहुंच गया है। अब अपना आप बैंक जाकर के चेक कर लो, नहीं आया तो भाई सब्र करो, अपने विभागीय अधिकारी आपको फिर बता सकते हैं। बाकी पैसा पिछले महीने का तो इस महीने आ चुका, अब इस महीने का भी लगना प्रोसेस में शुरू हो चुका है। कल आपने एक दो लोगों के मैसेज देखे थे, जिनका नहीं भी लगा होगा तो लग जाएगा हाल फिलहाल में। आ, संडे पड़ गया, इस वजह से भी शायद काफी लोगों का अभी लगना रह गया होगा, तो कल लग जाएगा या फिर उसके अगले एक दो दिन कार्य दिवस में लग जाएगा, यानी लग जाएगा, टेंशन मत लीजिएगा, पैसा समय से आ जाएगा। लेकिन यहां पर यही कहना है, सरकार इस बारे में मानदेय वृद्धि पर सोचे, ये एक बहुत बड़ी चिंता का विषय है। इसलिए नहीं कि हम ये चाहते हैं कि सरकार सत्ता में, हमें भाई देखो सरकार से मतलब नहीं, हमें मतलब है अपनी आंगनबाड़ी बहनों के, जिनके लिए हक के लिए हम लड़ रहे हैं। तो हम चाहते हैं नारी शक्ति का उत्थान हो। सरकार अगर बाकी लोगों पर ध्यान दे रही है, अच्छी बात है दे रही है, लेकिन हम बहनों को भी अनदेखा ना करें, हमारी समस्याओं पर भी विचार करें। और जो सत्ता में है, जो केंद्र में भी है, जो राज्य में भी है, अगर वो दोनों लोग प्यार से चाहें तो बहुत कुछ कर सकते हैं। जैसे हमारे नियमावलियों में संशोधन हो गया, बहुत सारी चीजें हो सकती हैं। वहीं अगर आप सोच लो राज्य में कोई और है, केंद्र में कोई और है, तो फिर होना बहुत मुश्किल है। क्योंकि आप देखते हो जिन राज्यों में जहां पर ऐसा सिस्टम है वहां पर कई चीजों का बजट मिलना तक मुश्किल हो जाता है केंद्र सरकार से। अब ये चीजें हैं, कड़वी भले ही हो लेकिन हैं। तो हम यही आपको सिखाना चाह रहे हैं कि जो है वो है, उसको रहने दो। केवल हम तुम ही डिसाइड नहीं कर सकते कौन सत्ता में रहेगा कौन नहीं रहेगा। ये हम सबका भ्रम है कि हम लोग कह रहे हैं कि हम सरकार को हिला देंगे, सीट बजा देंगे, वो बस हम सब कह रहे हैं अपनी भावनाओं में, लेकिन हम सब जानते हैं हमारी उतनी संख्या भले ही नहीं है। भाई अगर आप क्या समझते हैं, पूरे उत्तर प्रदेश की आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी को आप मिला लो तो तीस लाख की संख्या मुश्किल से होगी। तमाम तो रिटायर हो गई, इतना मुश्किल से होंगी, मैं कह रहा हूं तीस लाख। अभी आप अगर, अगर अकेले उत्तर प्रदेश में देख लो तो अभी दिसंबर तक तीस लाख तो नए स्वयं सहायता समूह बन जाएंगे। कितने? तीस लाख स्वयं सहायता समूह। एक समूह में दस लोग रहते हैं, समझ लो करोड़ों की तादाद में, तीन तीन करोड़ की तादाद में। अब समझ लीजिएगा इतनी इतनी तो वहां पर समूह वाले अभी नए बन जाएंगे तीन तीन करोड़, और इससे ज्यादा तीस लाख से कम तो वैसे भी नहीं होंगे उत्तर प्रदेश में जो समूह की महिलाएं महिलाएं समूह लगभग पूरे समूह नहीं, समूह की महिलाएं महिलाएं, तो आंगनबाड़ी जो पूरे देश में फैली है उनसे ज्यादा तो यूपी में वहां पर समूह की महिलाएं जुड़ी हैं। अब ये तो केवल एक छोटा सा नमूना आपने देखा, ऐसे बहुत से तबके के लोग सरकार से जुड़े। अब आप अगर सरकार के खिलाफ है तो हर कोई तो खिलाफ नहीं है, उनको सरकार प्रलोभित कर रही है। जैसे आंगनबाड़ी समूह में क्या चलता है, आंगनबाड़ी खड़ी है तो उनको पोषाहार से रिलेटेड उनको घेर लिया जाता है, यही सब कि वो ऐसा करती थी वैसा करती थी, अब पोषाहार उठा करके समूह को दे दिया, पारदर्शिता आ गई। इन सब चीजों में क्या हुआ, समूह का जो जो सीना है वो जो है चौड़ा हो गया कि अरे वाह इनसे बेटर हम लोग हैं। अब यही सब चीजें पॉलिसी चलती हैं, तो वो एक बड़ा वोट बैंक उधर भागेगा कि नहीं भागेगा? भाई जाहिर सी बात, समझिए हमारी बात को, हम देखो बेकार की बातों पर चर्चा नहीं करेंगे। चलो आज इन मैटरों को बाद में कर लेंगे, आज हम आपको यही समझा देते हैं। जैसे हम सब करते क्या है, हम सब गलतियों का शिकार होते हैं और वही गलतियां हम सबको नहीं दोहरानी है। तो इसीलिए आप अपना दिमाग से जो है चलो आगे, किसी के बहकावे में या ऐसा नहीं कि फलाने लोग क्या करें वो क्या करें, उससे नहीं, आप स्वयं से सोचो जो चीजें हैं। तो हम चाहते हैं कुछ निष्कर्ष निकले, जो है उनसे लड़ो, उनसे ही मांगो, प्यार से लड़ो, ये नहीं कि हम वैसे लड़े, क्योंकि अब जानते हो कार्रवाइयां होने में भी देर नहीं लगती। गवर्नमेंट ही चाहेगी काम करते हो, पैसा दे रहे हैं तो काम करो। अब हम लोग चाहते हैं अगर काम ज्यादा है तो पैसा भी ज्यादा होना चाहिए, हमारा भी तो हक है, तो हम उसके लिए लड़ रहे हैं। अब हम भी चाहते हैं कि जो सत्ता में है, जो लगता है लंबे समय तक रहेगा, और यह सिर्फ हमें नहीं लगता, ये आप सबको भी महसूस होता है और हर कोई जानता है, भले ही वो अपने आप को इस बात को कबूल करने से इनकार कर रहा हो, लेकिन कड़वी हकीकत आज की डेट में यही है। और हमें, मैं फिर कह रहा हूं, पार्टियों से हमें कोई दिक्कत नहीं है, ये रहे वो रहे कोई रहे, लेकिन कम से कम हमारी बहनों का भी ख्याल रखा जाए। हमारा जो कर्तव्य है, जो इस मंच पर ऑल इंडिया आंगनबाड़ी मंच के उद्देश्य से मैं अपनी बात को रख रहा हूं आपके सामने, हमारी पर्सनल लाइफ में हमारा क्या जो है वो है वो एक अलग नजरिया रखता है, लेकिन हमारे बहनों के लिए हमारा कि जो परिवार बना है, यहां पर जो हमारी जिम्मेदारी है, मैं उस जिम्मेदारी को निभा रहा हूं कि हमारी बहनों के लिए भी सरकार को सोचे और इनके लिए कुछ ना कुछ विचार करे, ताकि ये जिस उम्मीद के साथ विभाग में अपने पूरे जीवन यापन को खपा रही हैं, उसमें उनका बुढ़ापे का जो जीवन यापन है वो कम से कम अच्छे से गुजरे, तो रिटायरमेंट पर उनको कुछ राशि मिले। जैसे अन्य राज्यों में सरकारें देना स्टार्ट कर दी हैं, वैसे यू पी सरकार प्रावधान करे या केंद्र सरकार हमारी बढ़िया से प्रावधान करे हर एक स्टेट के लिए। और मानदेय वृद्धि पर केंद्र सरकार भी अब कुछ ना कुछ इसमें बढ़ाए, थोड़ा बहुत राज्य सरकारें भी बढ़ाए, तो एक अच्छा खासा मानदेय दिया जा सकता है। सिर्फ दस हजार नहीं, पंद्रह से अठारह हजार भी मानदेय दिया जा सकता है आंगनबाड़ी बहनों को, क्योंकि बहुत ज्यादा आबादी नहीं है पूरे देश में। केंद्र सरकार चाहे तो कर सकती है। अब जाहिर सी बात है अकेले केंद्र सरकार इतना भी नहीं करेगी, तो थोड़ा केंद्र सरकार बढ़े, थोड़ा राज्य सरकारें बढ़े, तो ऐसे मिला करके वो एक पंद्रह तक भी कर सकते हैं। दस मैं कह रहा हूं सम्मानजनक सरकार जो हम लोगों को अभी लगता यू पी में, क्योंकि अभी दस हजार है नहीं। अन्य राज्यों में जहां दस मिल रहा है, जैसे मध्य प्रदेश ले लो, वहां पर बहनें और आगे के लिए लड़ रही हैं, तो ये सिलसिला चलता रहेगा। लेकिन अगर पंद्रह हजार हो जाए तो एक ऐसा पड़ाव आता जीवन का कि तब काफी बहनों को ये लगेगा चलो कुछ तो है, पहले से कुछ तो है, डबल हो गया जस्ट, तो बहुत कुछ है। हम जैसे यू पी वाले लोगों के लिए तो डबल ही समझ लीजिए हो गया। तो इसीलिए मैं चाहता हूं कि पंद्रह तक खींच के अगर सरकारें ले आए, नहीं भी हो सकता है तो बारह तक कम से कम ले आए, दस बारह ऐसे भी पहुंच जाए अभी फिलहाल समय के लिए। ये नहीं कि बढ़ गया इतना तो जीवन भर के लिए इतना हो गया, नहीं, समय के साथ में जैसे जैसे और सरकार हमारी सशक्त हो और हमारा प्रदेश मजबूत हो, देश मजबूत हो, वैसे हमारी नारी शक्ति को सरकारें और मजबूत करें, उनका थोड़ा थोड़ा और बढ़ाती जाएं। ये सिस्टम को सरकार समझे और करे। और मैं यही चाहता हूं कि ये सत्ता में आज है तो मैं इनसे मांग कर रहा हूं, कल को कोई और पार्टी सत्ता में अगर आएगी तो हम उनसे मांग करेंगे। सिर्फ हम ही लोग सत्ता नहीं बदल पाएंगे, ये समझ लेना, हमारी उतनी संख्या बल नहीं है, ये कड़वा सत्य है। इसीलिए सरकारों को हम लोगों से कोई फर्क नहीं पड़ता। आप जितना भी धरना कर लो, आप जितना भी चिल्ला लो, सरकारें नहीं हिलने वाली इस बात से, क्योंकि हमारी लोगों की संख्या भले ही कितना है। आप सोचो, एक गांव से एक दो तीन आंगनबाड़ी हुई, बाकी के लोग क्या हुए भाई? वोट तो बाकी लोग भी करेंगे, तो एक गांव में तीन लोगों से क्या फर्क पड़ेगा? आप सोचो कि हम कहेंगे जो है फलाने सरकार को वोट ना देना, हम कितना भी कह लें, क्या हमारी लोगों की कोई बातें सुनेगा? अगर आंगनबाड़ी बहनों की इतनी ही गांव क्षेत्र में कोई सुनता तो आंगनबाड़ी बहनें खुद ना प्रधानी लड़ लेती, खुद ही ना हमारी बहनें प्रधान बन जाती।
तो खुद से सोचिए, कोई किसी की नहीं सुनता, सब अब सबके पास अपना दिमाग है, सब अपनी बुद्धि से चलते हैं। किसी को कुछ पसंद आया किसी भी पार्टी में, किसी को कुछ पसंद आया, तो उसी अकॉर्डिंग लोग लोगों से जुड़ते हैं। किसी को अपना राम राज्य चाहिए, किसी को हिंदुत्व के लिए प्रचार प्रसार करना, किसी को अपना जो है आगे के लिए कुछ और करना, तो सबके किसी को जो है अनाज चाहिए, तो सबका अपना अलग अलग नजरिया। किसी को कॉलोनी या मिली है, किसी को यानी घर मिल गया रहने के लिए, तो वो तो भैया अपना सरकार को ही समझेगा। और बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो काफी लोगों को अपना सरकार की तरफ खींचती हैं। तो हमें इन चीजों से दिक्कत नहीं है कि वो उनको जो है जिन भाई, तो देखो लोकतंत्र है, जिसको जो अच्छा लगता है, जिस पार्टी में अच्छा लगता है वो उधर भागेगा। हम कोई ना किसी को रोकने वाले हैं, ना किसी को हम रोक सकते, ना हमारा ये अधिकार है। लोगों का अधिकार है कि वो अपनी स्वेच्छा से स्वयं अपने बुद्धि विवेक से जो है पार्टी को चुने, ये तो होता है। अब इसीलिए हम इन मुद्दों पर बात नहीं करते। आप किसी कभी सुना होगा कि हम कह रहे हैं कि हम फलानी सरकार को आप बहनों वोट करो, इन सरकार को ना करो। हम क्यों कहें, ये हमारे अधिकार क्षेत्र में नहीं है और ये आपका कर्तव्य है, आपका अधिकार है, आप अपनी बुद्धि विवेक से सरकारों को चुनो। हम इतना जरूर समझाएंगे कि जो सरकारें हैं आप उन्हीं से लड़ो, उन्हीं से मांगो, अपना समय बचाओ। जो अभी तक जो सत्ता में है उन्हीं से मांग करोगे तो शायद कुछ उन्हीं के शासनकाल में मिल जाएगा अगर मिलना होगा, नहीं तो आपका टाइम तो चला ही जाएगा। आप इस उम्मीद में बैठो कि पांच साल बीत जाए फिर अगली सरकार आएगी हमारी तो हम उसमें मांग करेंगे। उस सरकार ने भी नहीं दिया तो आप क्या कर लेंगे, तब फिर पांच साल चले जाएंगे, तो फिर आप कहेंगे अरे तो सरकार ने हमको उल्लू बना दिया। अब हर एक राज्य में हर तरह की पार्टियां राज कर चुकी हैं आंगनबाड़ी बहनों के ही शासनकाल में, और हर बार हर पार्टी के सामने हर जो है यूनियन ने अपनी मांगों को रखा भी है। ऐसा नहीं है कि आज इन्हीं पार्टी के सामने रखा जा रहा है, पहले अन्य पार्टियों के सामने भी रखा गया, किसी ने दिया किसी ने नहीं दिया, तो इस तरह से भी चीजें चलती हैं, तो समझ लेना। तो आप लोग सोचो और समझो इन बारे में और अपना बुद्धि विवेक लगाओ। हमारा देखो हमेशा से यही कहना है कि हम सब परिवार हैं, हमें आपकी और अपनी बहनों की फिक्र है, ऑल इंडिया की फिक्र है कि हम लोगों का कुछ भला हो, हमारी आंगनबाड़ी बहनों का यानी भला हो, और नहीं कि हम पार्टी बनाने में या पार्टी को गिराने में ऐसी हमारी कोई और ना ही मनसा है, ना ही यानी कोई किसी तरह की भूमिका है। तो इन चीजों पर अपना जनता सोचे, लोग सोचे, आप सोचो, व्यक्तिगत रूप से आप क्या विचार रखते हो ये आपका फैसला होना चाहिए, हमारा नहीं। तो हमको यहाँ पर वोट बैंक को इधर उधर जो है भेजने वाले या तोड़ने वाले इस तरह के नहीं बनने वाले। हम चाहते हैं हमारी मांगे, हमारी बातें सरकार तक जो रखी जाएं वो हम सबके भले के लिए हो, ना कि सत्ता परिवर्तन के लिए हो, किसी और अपनी रोटियां सेक रहा हो वोट बैंक पर उसके लिए हो। तो इसीलिए आपने देखा बहुत सारे स्टार्टिंग में पार्टी के लोग भी खींच रहे थे, हमारी पार्टी को सपोर्ट करो, हमारी पार्टी में ये करो वो करो।
क्यों हम जुड़े ऐसी पार्टियों से जिनका कोई जो है वजूद ही नजर नहीं आता। तो ऐसे में सोचो, और फिर हम करेंगे भी क्या? क्या हमको राजनीति करनी है? क्या हमको वोट बैंक दिलवाने इधर उधर? हमें तो अपनी बहनों का भला करवाना है, तो हम पार्टी से जुड़ करके क्या करेंगे? अरे भाई, हम यहां तक कि कहीं नहीं जुड़ते, अपने यूनियनों से भी नहीं जुड़ते। बहुत से भाई बहन जो चाहेंगे कि भी जुड़ जाएं, बस हो सकता है बहुत से नहीं भी चाहें, लेकिन कुछ भाई बहन होंगे जो चाहते भी होंगे कि भाई आ जाएं तो अच्छा है। लेकिन हम एक बात जरूर कहना चाहेंगे, हम समझते हैं ये बुराई नहीं है यूनियन में जुड़ना गलत है। देखो, यूनियन अपने आप में ताकत है, यूनियन शब्द ही अपने आप में बहुत बड़ा है। लेकिन मैं कहना चाहूंगा कि जहां पर मैं हूं ये भी एक जिम्मेदारी है, और मुझे लगता है कि यही जिम्मेदारी काफी है मेरे लिए, इसी को अगर अच्छे से निभा पाऊं, क्योंकि अगर और जिम्मेदारियां बढ़ेंगी तो हो सकता है हमारी ये जिम्मेदारी लड़खड़ाए। तो इसीलिए मैं अपनी इस मेन जिम्मेदारी को अपने हाथों में रख रहा हूं, और इसीलिए आप समझ रहे हैं कि पूरा जो भी कंटेंट आता है वो मैं अकेले ही दे रहा हूं, किसी को मैंने लगाया नहीं है कि वो आए और वो हमको बताएं या हम उनको सौंप दें कि आप चलाओ, ये करो वो करो ऑल इंडिया पर। नहीं, हम जानते हैं जो हम अपनी बातों को जिस तरीके से रखना चाहते हैं हम वैसे ही रखेंगे। अगला पता नहीं क्या कहना चाहे, क्या लोगों को रिप्लाई करे, क्या करे। इसीलिए जो भी है सब हम अपनी सूझबूझ के हिसाब से बढ़ रहे हैं, और वही आप सबको भी सिखा रहे हैं कि अगर आपको अच्छा लगता है ये विचारधाराएं तो आप इनको फॉलो करें और आगे बढ़ें, शायद भविष्य में कुछ हो जाए और आंगनबाड़ी बहनों का भला हो जाए। तो एक बार और आप सब भाई बहन जिनका भी अगर पहुंच है यही इस लेवल तक का कि वो प्रधानमंत्री जी मुख्यमंत्री जी से मिल सकते हैं, मुलाकात हो सकती है, तो प्लीज बैठे ना खाली, मुलाकात आप भी करें। मुलाकात करने में कुछ नहीं जाता। और इन विचारधाराओं के मैं खिलाफ हूं जो ये कहे कि मुख्यमंत्री जी से मुलाकात कर ली, फोटो खिंचवा ली, बस घर चली गई, ये हो गया, इसमें कौन सी बड़ी बात है, सरकार कुछ नहीं बढ़ाएगी। मैं इन विचारधाराओं के खिलाफ हूं। देखो, कुछ ना करने से कुछ करना ज्यादा बेटर होता है, कुछ करेंगे तभी कुछ होगा। अब हमारा कर्तव्य है मिलना और समस्या बताना, हम इतना ही कर सकते हैं। हम कोई सरकार की कलम उठा करके कलम नहीं चला सकते, आप ना हम कि सब कर दो, सब कर ही दो, हम कुछ नहीं कर सकते ना आप कर सकते हैं। हम जो कर सकते हैं हम वही करेंगे, वही हमारा कर्तव्य है। तो यही तो इन बहनों का कर्तव्य है, हम सबका कर्तव्य है। तो हम अपना कर्तव्य करते जाएं, सरकार आज नहीं तो कल कभी ना कभी सुन ही लेगी। जब बार बार सब कोई जाएगा पहुंचेगा तो उनको भी समझ में आएगा कि एक ये तबका है जो छूट रहा है, इसको भी हमें साथ लेकर के चलना है। अगर चलेंगे, क्योंकि प्यार से अगर मांगे उनके सामने रखेंगे तो समझेंगे कि हाँ ये हमारा साथ देंगे। और हमेशा याद रखना, पार्टी नेता हमेशा अपने वोट बैंक को देख करके ही आगे बढ़ता है, ये समझ लेना। अगर वोट नहीं, क्योंकि देखो पार्टी भाई कायम तभी रहेगी जब उसको वोट मिलेगा, तभी वो आपके लिए और पार्टी के लिए अपने जो लोग हैं उनके लिए ही कुछ कर पाएगा। तो जाहिर सी बात है आप लोग समझदार हैं, काफी हो चुके हैं जागरूक, लेकिन थोड़ा बहुत अगर विचारधारा आपकी ऐसी वैसी अगर है तो उनको भी बदलो। मेरा कहने का यहां पर तात्पर्य ये कुछ नहीं है कि आप पार्टी को सपोर्ट करो, मैं पार्टी के लिए बोल रहा हूं, मैं इसके लिए नहीं, मैं अपनी बहनों के लिए बोल रहा हूं कि बहनों आप मुलाकात करो सरकार से, जो भी जहां जिस राज्य में जौन सी भी पार्टी की सरकार हो, कांग्रेस के तो कांग्रेस से मुलाकात करो और कहो हमारा बढ़ाएं। तो इस तरह से मैं आपको समझाना चाहता हूं कि जो है सत्ता में उनसे ही मांग करो, किसी भी पार्टी के हो।
भविष्य में भी अगर बदलते भी हैं तो जो सत्ता में है उनसे मांग करो और अपनी बातों को रखो। ये भूल जाओ कि आप किसी एक पार्टी को पकड़ के चलेंगे और उनको जिताएंगे और फिर वो आपका मानदेय बढ़ाएंगे, भूल जाएंगे, कोई आपको याद नहीं रखेगा। हर राज्य में हेमंत सोरेन जैसा मुख्यमंत्री नहीं मिलेगा। झारखंड में बहनों ने सत्ता परिवर्तन किया, रघुवर दास को हटाया, बीजेपी से थे और कांग्रेस वालों को चुना, लेकिन वो मुख्यमंत्री में उनसे और उनकी तुलना में उस राज्य में अलग जो है पूरा आ, भावनाएं थी आंगनबाड़ी बहनों के प्रति। और आपने देखा झारखंड में हेमंत सोरेन जो कांग्रेस सरकार, उन्होंने हेमंत सोरेन मुख्यमंत्री पर्टिकुलर में बोल रहा हूं, वो बढ़िया थे वहां की बहनों के लिए और उन्होंने अपनी बहनों के लिए बहुत कुछ वहां पर कर दिया। तो इसीलिए ये मत सोचो कि कौन क्या करेगा, कौन क्या आपके राज्य में कैसा है, कौन कर सकता है। जो है उनसे उम्मीद लगाए रखो और प्रयास करते हो। उम्मीद ऐसी भी नहीं कि घर बैठे हैं उम्मीद लगी है, नहीं बहनों, लड़ती जाओ, यूनियन के भाई बहनों मिलते जाओ और अपनी समस्या बताते जाओ। आज नहीं तो कल हल जरूर निकलेगा। दिल्ली की बहनों का वो शब्द याद आता है, आज नहीं तो कल निकलेगा, कोशिश कर तू हल निकलेगा, और वही चीजें फिर आपको देखने को मिलेंगी। इसी के साथ भाइयों बहनों आज सुबह की इन खबरों को हम यहीं पर विराम देते हैं। एक ऐसा वीडियो आप लोगों के लिए जो भविष्य में हो सकता है मानदेय बढ़ जाए, इस मुलाकात से बढ़ जाए, या आप सब अगर आगे भी मुलाकात करें, अपनी समस्याओं को कभी रखें, आपकी वजह से बढ़ जाए। वजह मायने नहीं रखती, ये अच्छे दिल वालों के लिए ये मायने नहीं रखता कि किसके कारण क्या हुआ। हो जाए, भला हो जाए किसी का, इतना ही जरूरी है और इसके लिए प्रयास करते रहो। ये मत देखो वो मिलके आए हम भी मिलके आएंगे, पता चला फिर वो गुड़ गाएंगे हमारी वजह से हुआ, आगे कोई मिलेगा वो कहेगा हमारी वजह से हुआ, उनके बाद कोई मिल लिया वो कहेगा हमारी वजह से हुआ। कहने दो जो कहते हैं, क्या फर्क पड़ता है, आप कि कैसे भी हो क्या फर्क पड़ता है। लक्ष्य पाया हमने, बस वही जरूरी है। मेहनत बाद में जो है कोई नहीं देखेगा, लक्ष्य पर पहुंच गए तो जीत देखी जाएगी आपकी और कुछ सामने नहीं आएगा, ये समझ लेना। तो भाइयों बहनों आज के इस वीडियो को यहीं पर रखते हैं, धन्यवाद।